अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं मोहसिन, आप देख रहे हैं TECHNICALXTREME। मैं हाजिर हूं एक और न्यू वीडियो के साथ और आज मैं करने वाला हूं Infinix Note 7 की Unboxing और दूंगा आपको इस स्मार्टफोन की एक फर्स्ट लुक और साथ ही बताऊंगा कि ये स्मार्टफोन स्टिल अभी भी एक वैल्यू फॉर मनी डिवाइस है, यानी क्या आप लोगों को इस डिवाइस को कंसीडर करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को काफ़ी मज़ा आने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पे नए, आपने हमारे चैनल को पहली बार विजिट किया है तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो ही सब्सक्राइब करेंगे नोटिफिकेशन आइकन को दबा के ज़रूर ऑल पे कर लीजिएगा ताकि फ्यूचर में हमारी कोई भी न्यू वीडियो निकल के आए तो उसकी नोटिफिकेशन आपके नोटिफिकेशन पैन बार में पहुंच जाए और आप हमारी डेली वीडियोस को वॉच कर सकें। आपको हमारे इस चैनल पे काफ़ी ज़्यादा टेक रिलेटेड स्टफ देखने को मिलने वाला है। फ्यूचर में हम काफ़ी ज़्यादा गेमिंग गैजेट्स की Unboxing करने वाले हैं, तो काफ़ी मज़ा आने वाला है। एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके देखें और वीडियो को तो लाइक कर देना जल्दी से और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दे। जल्दी से ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और इस स्मार्टफोन को अनबॉक्स कर लेते हैं। ये है Infinix Note 7 की Unboxing और इसकी फर्स्ट लुक। बॉक्स की अगर आप इस साइड की तरफ देखें तो यहाँ पे इन्फिनिक्स को मेंशन किया गया है, इधर लिखा गया है Note 7 और यहाँ पे बताया गया है कि ये स्मार्टफोन 6.95 इंचेस के बिगर डिस्प्ले के साथ आ रहा है। इधर DTS को मेंशन किया गया और यहाँ पे वेरिएंट के बारे में बताया गया है कि वेरिएंट जो मेरे पास आया है वो six G B RAM one twenty eight G B storage वाला है। और यहाँ पे स्क्रीन के साइज़ के साथ साथ आपको स्क्रीन की हाईलाइट भी बता दी गई है कि ये जो स्मार्टफोन है एक पंच होल डिस्प्ले के साथ आ रहा है। तो यहाँ पे स्क्रीन का साइज़ भी आपको बड़ा देखने को मिल रहा है और आपको एक्चुअल में पता भी चल गया बॉक्स के बाहर से कि जो स्क्रीन है वो आपको कैसी देखने को मिलने वाली है। तो अगर आप स्मार्टफोन की इस साइड की तरफ देखें तो यहाँ पे Note 7 को मेंशन किया गया है, इस तरफ इन्फिनिक्स को मेंशन किया गया है और इस तरफ भी Note 7 को ही मेंशन किया गया है। यहाँ पे आपको IMEI की डिटेल्स दी गई हैं और साथ ही यहाँ पे कलर के बारे में बताया गया है। जो कलर मेरे पास आया है वो फॉरेस्ट ग्रीन है। इसके अलावा आपको एक कलर आई थिंक ब्लैक या ब्लू में मिलता है और एक आप लोगों को डेफिनेटली वाइट कलर मिलता है। तो यहाँ पे अगर आप बॉक्स की बैक साइड की तरफ देखें तो यहाँ पे कुछ फीचर्स को मेंशन किया गया है जिनके बारे में हम बॉक्स को ओपन करने के बाद डिटेल में बात करेंगे। कुछ फीचर्स के बारे में यहाँ पे हाईलाइटिंग बात कर लेते हैं। जैसा कि आप लोगों को पहले भी बॉक्स के बारे में बताया गया कि इस स्मार्टफोन के अंदर आपको सिक्स जी बी की रैम दी गई है और वन ट्वेंटी एट जी बी की स्टोरेज दी गई है। यहाँ पर प्रोसेसर को मेंशन किया गया है कि यहाँ पे आपको G70 का प्रोसेसर दिया गया है और साथ ही यहाँ पे बताया जाता है कि आपको जी पी एस, वाईफाई वगैरह की सपोर्ट मिल जाती है। और इसके अलावा नेटवर्क के बारे में बताया गया है कि आप लोगों को फोर जी, थ्री जी वगैरह के नेटवर्क देखने को मिल जाते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम में यहाँ पे बताया गया है कि आपको एंड्रॉइड 10 की सपोर्ट दी गई है और डिस्प्ले का साइज बताया गया है इन्फिनिटी ओ के डिस्प्ले के साथ आ रहा है और इसी तरह यही चीज़ें यहाँ पे भी मेंशन की गई हैं। तो फर्दर जो है हम बाकी बॉक्स के डिटेल ओपन करने के बाद ही डिटेल में बात करते हैं ताकि आप लोग बोर ना हो जाए। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैं बॉक्स को ओपन कर लेता हूँ।
तो यहाँ पे बॉक्स को मैंने जो है ओपन कर लिया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले हमारा हैंडसेट पड़ा हुआ है, इसको हम निकाल के जो है ना फ़िलहाल अभी साइड में रख रहे हैं। यहाँ पे इस लिड के अंदर चेक कर लेते हैं कि आपको क्या देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे इसके अंदर आपको जो है क्या देखने को मिल रहा है वो चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे तो आपको एक सिम इजेक्टर टूल देखने को मिली है जो कि इधर लगी हुई थी। ये सिम इजेक्टर टूल जो मैं फ़िलहाल साइड में रख लेता हूँ ताकि बाय द टाइम जब हम फ़ोन को टर्न ऑन करें और उसके साइड्स वगैरह चेक करें तो आप लोगों को सिम कंडीशन भी ज़रूर बता दूँ। तो यहाँ रहा तो ज़रूर बता दूँगा। उसके अलावा यहाँ पे आपको एक अदद सिलिकॉन केस देखने को मिल जाता है जो कि नॉर्मल सा सिलिकॉन केस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको साइड एक कट देखने को मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे आपको एक साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया जा रहा है। इधर आपको राउंड शेप मिल रही है कट, यानी कि आपको राउंड कैमरास देखने को मिल रहे हैं। उसके अलावा यहाँ पे आपको थ्री पॉइंट फाइव एम वाले ऑडियो जैक्स का कट देखने को मिल रहा है। अगर आपको ये मेरा कैमरा दिखा सके तो यहाँ पे जो है इन्होंने कुछ सी ब्रांड को मेंशन किया गया। आई थिंक इनका ये ब्रांड है, मेरा कैमरा शायद फोकस नहीं कर रहा। तो यहाँ पे लिखा गया है डिज़ाइन बाय ओरेमा। तो ये एक इस तरह की इन्फिनिक्स जो है ब्रांड वगैरह को जो है सजेस्ट कर रहा होता है और इसी तरह प्राइजेस के कट ऑफ वगैरह लगा रहा होता है, जो कि एक अच्छी बात है। तो फ़िलहाल जो है मैं सिलिकॉन केस को जो है साइड पे रख लेता हूँ और इसके अगर हम बॉक्स के और कंटेंट्स को देखें तो यहाँ पे आपको एक केबल मिलती है। केबल को चेक करते हैं। केबल तो जी यहाँ पे आपको जो केबल देखने को मिल रही है, मेरा कैमरे का लगता है फोकस का ये कर लिया फोकस। तो यहाँ पे आपको जो केबल देखने को मिल रही है वो एक USB type, type A to micro USB की केबल है। और अगर इस तरफ हम चार्जर को चेक करें तो यहाँ पे चार्जर के आउटपुट चेक करवाए मेरा कैमरा आपको। तो यहाँ पे आपको जो चार्जर देखने को मिल रहा है वो 18 वोल्ट का एक फास्ट चार्जर है। तो फाइनली इन्फिनिक्स वालों ने अपनी किसी डिवाइस के अंदर तो फास्ट चार्जिंग को इंक्लूड किया। तो बॉक्स के कंटेंट्स तो थे यही। यहाँ पे मैं बॉक्स के इस ट्रक को बंद करके ना इसको सकता हूँ साइड में और हम पकड़ते हैं अपने स्मार्टफोन को। तो यहाँ पे बॉक्स को तो मैंने बंद कर लिया भाई। अब हमारे पास यहाँ पे पड़ा हुआ है हमारा स्मार्टफोन। यहाँ पे यहाँ पे भी मेंशन किया गया Infinix Note 7 को 6.95 इंचेस की स्क्रीन, सिक्स जी बी की रैम, वन ट्वेंटी एट जी बी की स्टोरेज, मतलब कि फीचर्स एक ही हैं। और बार बार आप लोगों को बताया गया है कि भाईजान हमने भर भर के इसके अंदर फीचर्स दे दिए गए हैं ताकि कोई बस देख के फ़ौरन में मोबाइल ले ले। नो डाउट फ़ोन एक अच्छा सेट होने वाला है, तो वो तो आगे जाके ही पता चलेगा। सबसे पहले तो हम यहाँ पे इसके रैप को रिमूव कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने रैप को रिमूव कर लिया। आप लोगों को बाय द वे यहाँ पे एक स्क्रीन प्रोटेक्टर शायद नज़र आ रहा हो। ये स्क्रीन प्रोटेक्टर मैंने खुद लगाया क्योंकि ये एक रिटेलर यूनिट है, मैंने खुद बाय किया है। तो जब मैंने बाय करना था मैंने ये तो चेक करना था ना यार फ़ोन के अंदर जो है सामान वगैरह पूरा मिल रहा है, ये ना हो दो नंबर काम मुझे मेरे साथ ही। तो यहाँ पे इसलिए मैंने किस पे जो है आप लोगों को स्क्रैचेस वगैरह ना देखने को मिले तो मैंने जो है इस पर प्रोटेक्टर मैट शीट वाला लगाया है। आप वो कंपनी वाला भी लगा सकते हैं। बैक के स्टिकर को भी मैं यहाँ पर रिमूव कर लेता हूँ। तो जनाब फ़ोन आपको जो है वो कुछ इस तरह की लुक प्रोवाइड करने वाला है। मैं यहाँ पे फ़ोन को ऑन भी कर लेता हूँ।
तो जनाब फ़ोन यहाँ पे जितनी देर तक ऑन होता है हम यहाँ पे कुछ जो है इसके फ़ीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले तो आप इसका कलर देखें ना, क्या मज़ेदार कलर है। और ख़ास तौर पे अगर कोई इन्फिनिक्स के फ़ैन है ना तो वो फ़ौरन इस सेट के ऊपर जो है ना शिफ्ट होने का चाहेगा अगर उसका बजट होगा, क्योंकि इस स्मार्टफोन के अंदर नो डाउट इन्फिनिक्स ने जो डिज़ाइन रखा है ना यार, वो वाकई काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो डायमंड से कट्स नज़र आ रहे हैं और ये किस तरह जो है लाइट्स के हिसाब से ऊपर जो है क्रिस्टल सा कलर आ रहा है, नीचे अलग कलर रखे हुए हैं। तो ये जो डिज़ाइन है ना वो इन हैंड में ना अगर आप ये हैंड में देखें तो काफ़ी जो है ना आप लोगों को प्रीमियम लुक प्रोवाइड कर रहा है और लाइटिंग कंडीशन में जो है आपको अलग अलग शेड प्रोवाइड कर रहा है। और ये डिज़ाइन जो इन्फिनिक्स वालों की तरफ से इन्फिनिक्स की स्मार्टफोन में एक नया डिज़ाइन है और पर्सनली मुझे इस तरह के डिज़ाइन जो है वो काफ़ी पसंद आते हैं। जो प्लेन बैग्स होती हैं ना वो इतनी डिसेंट नहीं लगती मुझे, इस तरह के डिज़ाइन जो मुझे ज़्यादा पसंद आते हैं। वो तो हर किसी किसी की अपनी चॉइस होती है। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो इधर जो है ना Infinix Note 7 को मेंशन किया गया है और इस तरफ अगर आप देखें तो एक दो तीन चार राउंड शेप के अंदर आपको चार चार कैमरास दिए गए हैं भाईजान। और अगर यहाँ पे आप एलईडी फ्लैश देखें तो यहाँ पे भी एक दो तीन चार आपको चार चार एलईडी फ्लैश मिल जाती हैं इस स्मार्टफोन्स के अंदर चार कैमरास के साथ ही। अगर मैं आपको स्मार्टफोन की ये साइड दिखाऊं तो अगर आप इस साइड को देखें तो यहाँ पे आपको जो साइड देखने को मिल रही है, इधर आपको आपका पावर ऑन बटन देखने को मिल रहा है और यही आपका साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर का भी काम कर रहा है। नेल मैंने कटने की ये है माजरत, इसके लिए मैंने ज़रूर कट करने थे। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको आपकी वॉल्यूम रॉकर कीज़ मिल जाती हैं जो कि volume up and down keys हैं आप लोगों की। और इसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखें तो बिल्कुल नीट एंड क्लीन मिलती है ये साइड। और इस तरफ आपको आपकी सिम ट्रे मिल जाती है, वो भी मैं आपको ज़रूर चेक करवा देता हूँ। तो यहाँ पे हम सिम ट्रे को चेक कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने जो है इसकी सिम ट्रे को निकाल लिया। इधर आप देखें तो यहाँ पे एट ए टाइम आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। तो स्टोरेज को अगर आपने एक्सपेंड करना है तो बेफिक्र होकर दो सिम के कार्ड के साथ भी आप स्टोरेज को एक्सपेंड कर सकते हैं। पर ये स्मार्टफोन के अंदर one twenty eight G B storage है, क्योंकि मेरे लिए अभी तक मोर देन इनफ है। बाकी यूजर्स पे डिपेंड करता है, आप लोगों के लिए ज़्यादा चाहिए तो आप लोग कार्ड भी लगा सकते हैं। तो इसका जो सुपर वेरिएंट है वो वैसे भी six G B RAM one twenty eight G B की स्टोरेज के साथ ही आ रहा है। बाकी दो वेरिएंट आप लोगों को और देखने को मिल रहे हैं, जो कि एक चार जी बी चौंसठ जी बी के साथ भी आ रहा है और एक चार एक सौ अट्ठाईस के साथ भी आ रहा है। प्राइसेस के बारे में आगे जाके बात करूँगा। तो यहाँ पे देखें तो इस तरह आपको three point five M वाला ऑडियो चेक दिया गया है। इधर आपको एक माइक मिल जाता है। इस तरफ देखें तो आपको माइक्रो यू एस बी की केबल दी गई है और इधर आपको एक स्पीकर ग्रिल दी गई है। अब इन्फिनिक्स वालों ने अपने स्मार्टफोन के बॉक्स में और हर जगह ये बताया था कि इस स्मार्टफोन के जो अंदर है ना वो आपको डुअल स्पीकर दिए गए हैं। इसका मतलब ये है कि इसका जो दूसरा स्पीकर काम करता है वो यहाँ पे लगाया गया, जो कि कॉलिंग स्पीकर कह लें या लाउड स्पीकर भी है। तो गेमिंग मोड में ये दोनों स्पीकर जो एट ए टाइम आप लोगों को काम करते नजर आ रहे हैं, क्योंकि आप लोग जब गेम खेल रहे होते हैं ना होता है तो मोस्टली यहाँ का जो स्पीकर होता है ना वो बंद हो जाता है और इधर का जो स्पीकर होता है फिर वो आप लोगों को साउंड वगैरह प्रोवाइड कर रहा होता है। तो ये एक अच्छी बात है कि आप लोगों को यहाँ पे एट ए टाइम दोनों स्पीकर्स जो है साउंड प्रोवाइड करते हुए नज़र आएंगे। तो यहाँ पे क्योंकि फ़ोन जो है वो ऑन हो चुका हुआ है तो यहाँ पे मैं फ़ोन को जल्दी से जो है ना सेटअप करके ना आप लोगों के पास वापस आता हूँ। कहीं जाइएगा मत, यहीं रुकिएगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फ़ोन जो है वो मेरे पास टर्न ऑन हो चुका है। यहाँ पे जो स्क्रीन आपको प्रोवाइड की गई है वो I P S L C D वाले डिस्प्ले वाली प्रोवाइड की गई है और जो स्क्रीन का साइज़ है वो आपको बॉक्स के ऊपर भी और हर जगह मेंशन किया गया था कि यहाँ पे आपको 6.95 इंचज़ की स्क्रीन दी गई है और ये जो स्क्रीन है इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले यानी कि पंच होल की स्क्रीन के साथ आ रही है। यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको एक छोटी सी चिन देखने को मिलती है। साइड्स के बेजल्स को काफ़ी थिन कर दिया गया है और एक बहुत ही बड़ा डिस्प्ले दिया गया है। तो अगर आप लोगों को बड़े डिस्प्ले पसंद है तो आप लोगों को ये स्मार्टफोन जो है वो काफ़ी जो है एक अच्छी जो है आपको विंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड करने वाला, आप लोगों को काफ़ी मज़ा आने वाला है स्मार्टफोन को लेके। और अगर आप छोटे डिस्प्ले यूज़ करते हैं इस स्मार्टफोन को यूज़ करना चाह रहे हैं, आप लोगों को थोड़ी डिफिकल्टी तो होगी, हैंड कैरी में भी डिफिकल्टी होगी क्योंकि स्मार्टफोन जो है नो डाउट हैंड कैरी में एक बड़ा सेटअप और मुझे स्मार्टफोन से जो है इतनी प्रॉब्लम वगैरह तो नहीं हुई। और आप लोग इसको जब दो तीन हफ्ते यूज़ कर लेंगे तो आप लोग इसको यूज़ टू हो जाएंगे, इतनी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। पर एक बात है कि इसका डिस्प्ले जो है वो बड़ा है, इस चीज़ को ध्यान में रखते हैं आप लोगों ने स्मार्टफोन को बाय करना है। तो यहाँ पे आप लोगों को फ्रंट साइड पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन दी जाती है, पर ये नहीं बताया गया कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की कौन सी प्रोटेक्शन दी गई है, तो इसलिए आप लोग इस पर गिलास या फिर प्रोटेक्टर के ज़रूर लगा लीजिएगा अगर आपने लॉन्ग टाइम यूज़ करना है, ताकि इस पर जो है स्क्रैचेस वगैरह ना आए और आप लोगों ने जब सेल भी करना हो तो कंडीशन अच्छी होगी तो प्राइजेस भी आप लोगों को अच्छी मिलेंगी। यहाँ पे अगर आपको साइड्स का फ्रेम और बैक साइड देखें तो यहाँ पे आपको साइड और बैक साइड का जो फ्रेम है वो अलग अलग मिलता है और यहाँ पे दोनों ही जो है साइड्स और बैक साइड पे जो मटेरियल यूज़ किया है वो पॉलीकार्बोनेट का प्लास्टिक का मटेरियल यूज़ किया गया है। तो यहाँ पे हम जो है फ़ोन के कुछ और स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात कर लेते हैं और यहाँ पे हम बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के चिपसेट की। यहाँ पे आपको मीडियाटेक का Helio G70 का चिपसेट दिया गया है और ये चिपसेट एक 12 नैनोमीटर आर्किटेक्चर की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड और इससे पहले आपको ये चिपसेट Realme C3 के अंदर देखने को मिला है। तो नो डाउट इस स्मार्टफोन की जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो बीस निकल के आती है, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है स्मार्टफोन की और काफ़ी कंपनीज जो हैं आप लोगों को इस इस प्राइस टैग के अंदर जो जी सेवेंटी जी एटी के चिपसेट प्रोवाइड कर रही हैं, तो यहाँ पे one of the best chipset लगाया गया मेरे ख्याल से इस प्राइस टैग के अंदर। और इस स्मार्टफोन के अंदर जो आपको सीपीयू देखने को मिलता है वो ऑक्टा कोर दिया गया है और जीपीयू यहाँ पे आपको माली जी फिफ्टी टू दिया गया है। अब इस स्मार्टफोन के अंदर आपको एंड्रॉइड टेन की सपोर्ट दी गई है और इन्फिनिक्स की एक्स ओ एक्स सिक्स पॉइंट ज़ीरो देखने को मिल जाती है। अब इस स्मार्टफोन के अंदर आप देखें तो यहाँ पे पंच होल है और पंच होल के अंदर लगाया गया है कैमरा। तो कैमरा को यहाँ पे हम टेस्ट आउट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले तो फ्रंट कैमरा हम खोल लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रंट कैमरा, तो यहाँ पे फ्रंट कैमरे में ए आई कैम के थ्रू मैंने जो है इसकी सेल्फी क्लिक किया और यहाँ पे आप डिटेलिंग देख सकते हैं। यहाँ पे 16 मेगापिक्सल का आपको कैमरा दिया गया है। तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह की डिटेलिंग देखने को मिलने वाली है, जहाँ पे बिल्कुल अगर आप जूम कर लें तो हल्के हल्के पिक्सल्स को ये ब्लर करता है, पर यहाँ पे आप इजीली पढ़ सकते हैं कि 55 एम एम, 80 एम एम यहाँ पे मेंशन किया गया। और अगर आप इधर रख के इसको देखें जो कि इसकी नॉर्मल पिक्चर ये है और तो काफ़ी आप लोगों को जो है ये अच्छी कैमरा क्लिकिंग प्रोवाइड कर रहा है। बाकी कैमरा के बारे में हम जो है डिटेल में कंपैरिजन में बात करेंगे। तो यहाँ पे इसके अलावा आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा मोड मिल जाते हैं। बैक कैमरेस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको एक 48 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, एक 2 मेगापिक्सल का मैक्रो का और एक 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर का दिया गया है। और एक इसका जो कैमरा है ना वो खास जो है वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए बनाया गया है, जिसको ये क्यू वी जे कैमरा भी कहते हैं। तो कैमरास की जो है मैंने आपको बताया कि कंपैरिजन की वीडियो में हम बात करेंगे, इसकी जो है बताएंगे आप लोगों को रिव्यू के वीडियो में कि कैमरा कैसा है। अगर चाहिए होगी तो मुझे ज़रूर बताएगा। बाकी बुके इफेक्ट आप लोगों को अगर दिखाऊँ मैं इसका तो कैसा वर्क करता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो मैंने पिक्चर है ये यहाँ से इसने साइड्स वगैरह जो है ब्लर कर दिया, तो बुके इफेक्ट आप लोगों को किस तरह इस तरह का कुछ मिलता है। बाकी यहाँ पे आपको A I cam, super night mode, beauty cam, video recording और शॉर्ट वीडियो मतलब और स्लो मोशन का भी आप लोगों को इसके अंदर जो है ना फीचर मिला है। स्लो मोशन में चेक करवाऊँ आपको, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्फिनिक्स के स्मार्टफोन के अंदर आप लोगों को कुछ इस तरह का स्लोमो देखने को मिल जाता है, जो कि नो डाउट जो है स्लोमो इतना कोई ख़ास तो नहीं है, बट बाकी जो है लोगों की जो है स्मार्टफोन्स की निस्बत बेहतर है कि आप लोगों को जो है एक स्लोमो के ऑप्शन दे दी गई। इससे बेहतर तो ये था ना कि फिर ना देते, पर दी गई है तो एक अच्छी बात है कि आप लोगों को फीचर्स दिए गए हैं काफ़ी ज़्यादा। यहाँ पे आपको जो है मुझे मोड देखने को मिल रहा है सुपर नाइट मोड, यानी कि नाइट मोड के अंदर जो है ये काफ़ी अच्छा काम करके दिखाएगा आप लोगों को। बाकी मैंने आपको बताया है कि अब नाइट मोड में क्लिकिंग में ये प्रोसेसिंग ले रहा है क्योंकि इसने जो पिक्चर को डिटेक्ट करना है और फिर उसके बाद इनको इन्हेंस करना है। तो यहाँ पे देखें अब आप इसके बाद यहाँ पे आपको जो है ना कलर के अंदर थोड़ा डिफरेंस देखने को मिल रहा है। यहाँ पे इसकी ब्राइटनेस थोड़ी ऑटो से कम करके मैं थोड़ी और कम कर देता हूँ। यहाँ पे आप देखें अगर आपको नज़र आ रहा हो तो अभी भी डार्क लग रही है, ये लें आप देख लें, ये, ये लें। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो आप लोगों को कुछ इस तरह की जो है इसने फ़ोटो क्लिक करके दी है, जहाँ पे इसके कलर सैचुरेशन जैसे थोड़ी ज़्यादा शार्प कर दी है, A R shoot, panorama shoot, stickers वगैरह। तो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे जो है मोड्स वगैरह मिल जाते हैं। आप लोगों को ये स्मार्टफोन नो डाउट एक अच्छे पैकेज में आप लोगों को मिल रहा है। इसकी जो प्राइस रखी गई है ना इन्फिनिक्स वालों की तरफ से ऑफिशियली छः एक सौ अट्ठाईस की, वो उनतीस हज़ार रखी गई है। पर अगर आप Al Syed Mobile वालों से लेते हैं, मैं उनका यहाँ पे नंबर भी डिस्प्ले कर दूंगा। अगर आप उन लोगों से लेते हैं, Sanawar Center में उनकी दुकान है लाहौर के अंदर Samnabad में, अगर आप उन लोगों से लेते हैं तो आप लोगों को ये छब्बीस हज़ार रुपये की प्राइस टैग में मिलेगा, यानी कि आप लोगों को इस स्मार्टफोन के ऊपर थ्री थाउजेंड का डिस्काउंट मिल रहा है। तो मैं लोगों को आपको उनका सजेस्ट करूँगा कि आप लोग उनसे एक बार ज़रूर स्मार्टफोन बाय करके देखें। अगर आप लोग आउट ऑफ सिटी भी हैं तो आप लोग उनसे डिलीवरी भी करवा सकते हैं, वो डिलीवरी भी आपको करके देंगे। तो आप लोग एक बार ज़रूर बाय करके देखें, ये ना हो कि आप लोग जो है किसी बंदे के पास जाएँ और वो आप लोगों को प्री पैक जो है स्मार्टफोन दे दिया, यानी कि जैसे मैंने खोला है वो आप लोगों को इस तरह पैक कर वगैरह के दे दिया और आप लोगों को पता भी ना चले। ट्रस्टेड डीलर हैं, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। और ख़ासतौर पर अगर लाहौर में रहते हैं तो आप लोगों को वो काफ़ी अच्छे अच्छे डिस्काउंट देंगे। आपने सिंपली आगे कहना है कि मुझे जो है TECHNICALXTREME ने भेजा है, हम उनके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, हम उनके जो है फैमिली का हिस्सा है, तो आप उन्होंने हमें कहा था कि आप लोग कहेंगे तो डिस्काउंट मिल जाएगा, तो यकीनन वो आप लोगों को ज़रूर कंपनसेट करेंगे और आप लोगों को जो है एक अच्छा जितना डिस्काउंट हो सकेगा वो आप लोगों को ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। तो ये ओवरऑल पैकेज थे। बाकी यहाँ पे अगर आप स्मार्टफोन की जो जो स्टोरेज है उसकी टाइप की बात करें तो ई डबल एम आई सी की स्टोरेज मिलती है जो कि 5.1 के साथ आ रही है। और साथ ही अगर आप इस स्मार्टफोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग की एफपीएस की बात करें तो आप लोगों को फ्रंट और बैक दोनों साइड पे ten eighty P thirty F P S तक की स्क्रीन रिकॉर्डिंग मिल जाती है। इसके अलावा अगर आप ज़्यादा एफ पी एस पर चाहते हैं तो आप लोगों को इस स्मार्टफोन के अंदर तो नहीं मिलेगी, फिर आप लोगों को शिफ्ट होना पड़ेगा। बट अभी के लिए मुझे ये स्मार्टफोन काफ़ी पसंद आ रहा है। अगर इन हैंड की मैं बात करूँ तो काफ़ी जो ये स्मार्टफोन प्रीमियम लुक प्रोवाइड कर रहा है। इसका डिज़ाइन मुझे काफ़ी पसंद है, इसका डिस्प्ले मुझे काफ़ी पसंद है। गेमिंग व्यूइंग एक्सपीरियंस यानी कि पबजी जैसी गेम्स जो मुझे काफ़ी मज़ा देने वाली हैं। एक ये बात है कि यहाँ पे सेवन ट्वेंटी पी का डिस्प्ले लगाया गया, टेन एटी पी का डिस्प्ले लगाया जाता तो वो अच्छी बात थी, पर इतना क्रिटिसाइज़ करना इस पर बनता नहीं क्योंकि इन्फिनिक्स वालों ने शुक्र है चिपसेट को अपडेट कर दिया। मैं तो यही खुश हूँ कि डिज़ाइन के साथ साथ उन्होंने चिपसेट को अपडेट किया, फास्ट चार्जिंग को अपडेट किया। तो अभी तक भी ये छब्बीस हज़ार रुपये की प्राइस टैग में मेरे ख्याल से एक वैल्यू फॉर मनी डिवाइस है। आप लोगों को कहीं कहीं से शायद पच्चीस पाँच सौ की भी मिल जाए जो कि इसके लास्ट प्राइस है, पर यहाँ पे छब्बीस पाँच सौ की मैं अंदर बात करूँ तो ये एक बीस डिवाइस है आप लोगों के लिए। आप लोगों के क्या ओपिनियन है स्मार्टफोन को लेके मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताएगा। मुझे इजाज़त दें, मैं हूँ मोहसिन नकवी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।